हाय एवरीवन, स्वागत है आज के एक नए वीडियो में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट होना है, आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला है जो ई सर्विस का Registration होने था, यानी ई सर्विस जनहित के वेबसाइट पर जो आप लोगों का Registration होने वाला था अपनी एग्जाम की कॉपियों को देखने के लिए। तो आज की वीडियो में यही बताने वाले हैं कि आप लोग कैसे ईजिली अपने मोबाइल से ही ई सर्विस जनहित पर वेबसाइट पर ईजिली आप लोग क्या कर सकते हैं, Registration कर सकते हैं। ठीक है, Registration करने के बाद आप लोग कॉपियाँ ईजिली देख सकते हैं। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा और आप लोगों को बताऊँगा कैसे आप लोगों को Registration करना है। तो सबसे पहले आपको आ जाना है Bteup की अपने फ़ोन के किसी भी ब्राउज़र में, फ़ोन हो, लैपटॉप हो, पीसी हो, कुछ भी है, आप लोग उसमें Bteup का ऑफिशियल साइट सर्च कर लीजिएगा। ठीक है, Bteup का ऑफिशियल साइट सर्च करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों को आ जाता है। उसके बाद नीचे आप लोग देख सकते हैं Bteup का ऑफिशियल वेबसाइट से भी कर सकते हैं, नहीं तो ज़्यादा लिंक आप लोगों को सर्च करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पर जैसे आप इस पेज पर आएंगे, यहाँ पर नीचे स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। ठीक है, स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग स्टूडेंट लॉगिन पर क्लिक करेंगे, देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा और स्टूडेंट लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर स्टूडेंट लॉगिन में क्या आप लोगों को फिल करना है, देखिए यहाँ पर सबसे पहले अपना इनरोलमेंट नंबर फिल कर देना है और यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है, पासवर्ड फिल कर देना है। ठीक है, अब देखिए ये पासवर्ड कहाँ से मिलेगा। यदि आप लोगों ने पहले लॉगिन रजिस्टर कर लिए हैं तो आप लोग इनरोलमेंट नंबर, देखिए स्टूडेंट Bteup का ऑफिशियल वेबसाइट से यदि आप लोग स्टूडेंट लॉगिन पर Registration कर लिए हैं तो आप लोग इनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड पहले ही मिल चुका होगा। यदि आप लोगों को पासवर्ड नहीं मिला है, मतलब इसका मतलब Registration नहीं किए हैं, यदि आप लोग किए हैं तो भूल गए हैं। तो यदि आप लोग Registration नहीं किए हैं, आप लोग पासवर्ड वासवर्ड नहीं बनाया है, तो सिंपली क्या कर देना है, बैक आ जाना यहीं से। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट लॉगिन वाला जो ऑप्शन है, यहाँ से आप लोग अपना लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन यदि आप लोग फ्रेशर हैं या यदि Registration करना है तो यहाँ से आप लोग Registration कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप लोग Registration कर सकते हैं। और Registration कैसे करना है, मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप लोग देखकर ईजिली Registration कर लीजिएगा। अब बात करते हैं जिन लोगों ने Registration कर लिया है वो पासवर्ड भूल चुके हैं, तो पासवर्ड कैसे फॉरगेट करना है। सिंपली यहाँ पर सेकंड ऑप्शन पर दे रहा है स्टूडेंट फॉरगेट पासवर्ड। ठीक है, तो यहाँ से आप लोग क्लिक करके अपना डेटा जो भी फिल करते हैं, enrolment number, date of birth और मोबाइल नंबर फिल करना रहेगा। वहाँ से अपना पासवर्ड को क्या करना है, आप लोग फॉरगेट करके न्यू पासवर्ड बना सकते हैं। तो आज की वीडियो में यही बात करना है कि आपको लॉगिन कैसे करना है, Registration कैसे करना है ई सर्विस जनहित की वेबसाइट पर आपको कॉपी देखने के लिए। तो ये सभी प्रोसेस आप लोगों को वीडियो में बता दिया जाएगा। ये वीडियो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं। जैसे ही आप लोग यहाँ के कुछ दिखेगा, यहाँ पर देख सकते हैं इनरोलमेंट नंबर फिल करना है, यहाँ पर अपना पासवर्ड फिल करना है। सिंपली कुछ सब कुछ फिल कर देने के बाद सिंपली यहाँ पर आप लोगों को लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे कुछ न्यू तरह का इंटरफेस खुल जाएगा।
यहाँ पर फर्स्ट में आप लोग देख सकते हैं सेवाएं छात्र के लिए, यहाँ पर आधार ऑथेंटिकेशन। अब बात करते हैं आधार वेरिफिकेशन। जब आप लोगों को हो रहा था तभी आप लोग पासवर्ड बनाए होंगे, भूल गए होंगे। जब आप लोगों को फैमिली I D बन रहा था आप लोगों को अच्छी तरह से याद होगा, तभी आप लोग Registration कर लिए होंगे। तो पासवर्ड भूल गए हैं तो उसे फॉरगेट कर लीजिए। और नीचे आप लोगों को देखिए कॉपियाँ देखने के लिए यहाँ पर नीचे आप लास्ट में दिखेगा to view answer book, to view answer book for June दो हज़ार तेईस चौबीस करके दिया रहेगा, ठीक है। सिंपली क्या कर देना आप लोगों को इसी वाले पर क्लिक कर देना, ऊपर दो वाले लिंक को छोड़कर थर्ड वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग थर्ड वाले लिंक पर क्लिक करेंगे कुछ न्यू तरह का इंटरफेस कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा, ठीक है। और सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं चार लिंक यहाँ पर दिए गए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, यहाँ पर ये तो नोटिस है, थ्री लिंक दिए हुए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग इसी वाले Registration करने के लिए फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। यहाँ click here for registration for यहाँ the viewing of answer book. अब देखिए इसका डेट कब से कब तक है, तो यहाँ पर देखिए ग्यारह अक्टूबर से लेकर चौदह अक्टूबर तक है और आज आप लोग हो गया तेरह अक्टूबर, यानी आज और कल दो दिन का टाइम है, ठीक है। तो आप लोग जल्दी से Registration कर लीजिए, अभी साइट भी अच्छा खासा ओपन हो ही रहा है और सोलह अक्टूबर से लेकर उन्नीस अक्टूबर के बीच आप लोगों को कॉपियाँ दिखा दी जाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं Registration कैसे करना है। तो सबसे पहले आप लोग फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फर्स्ट वाले लिंक पर आप लोग क्लिक करेंगे कुछ न्यू तरह का इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर फर्स्ट में आप लोगों को इनरोलमेंट नंबर फिल करना है, फिर यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल नंबर फिल कर देना है, ठीक है। इतना कुछ फिल कर देने के बाद यहाँ पर फिल एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फिल एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का न्यू इंटरफेस ओपन हो जाएगा और यहाँ पर अलर्ट देगा, कह रहा है, यहाँ पर मैं जूम करके दिखा देता हूँ आप लोग यहाँ पर क्या लिखेगा, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखेगा dear application please check and enter O T P send your register mobile number, ठीक है। यानी ये बोल रहा है कि आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आप लोगों को ओ टी पी सेंड हुआ है, तो ओ टी पी ऑलरेडी आप लोगों को जैसे ही कुछ इस प्रकार से लिखेगा तुरंत जस्ट ही आप लोग ओ टी पी आपको मोबाइल पर रजिस्टर नंबर पर सेंड हो जाएगा। अब ओ टी पी कैसे फिल कर देना है, तो सिंपली क्या करना है, यहाँ पर ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप लोग इस लिंक पर क्लिक करेंगे देखिए कुछ देखिए यहाँ पर फिल एप्लीकेशन फॉर्म पर जैसे ओ टी पी वेरिफिकेशन के लिए ओके करेंगे कुछ न्यू प्रकार के इस तरह का इंटरफेस खुलेगा और आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा आपके कॉलेज का नेम दिख जाएगा, यहाँ पर आप लोगों को रोल नंबर दिख जाएगा, इनरोलमेंट नंबर दिख जाएगा, ब्रांच कोड दिख जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग ब्रांच नेम दिख जाएगा, यहाँ पर स्टूडेंट नेम दिख जाएगा, फादर्स नेम दिख जाएगा, आपका डेट ऑफ बर्थ दिख जाएगा, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दिख जाएगा। अब देखिए जो आप लोगों को मोबाइल पर ओ टी पी सेंड किया गया सिंपल इसी बॉक्स में आप लोग ओ टी पी फिल कर देना है, ठीक है। इस बॉक्स में आपको ओ टी पी फिल कर देना है और यहाँ पर जनरेट यानी वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर लास्ट में आप लोग ओ टी पी का बॉक्स दिया रहेगा, इसमें फिल करके आप लोग को जनरेट सॉरी यहाँ पर वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे आप लोग वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप लोग ओ टी पी वेरीफाई कर देंगे उसके बाद कुछ न्यू इंटरफेस खुलेगा। फिर सेकंड में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपके कॉलेज का नेम दिख जाएगा, यहाँ पर आप रोल नंबर दिख जाएगा, enrolment number, branch code, branch name, name, father's name, date of birth, mobile number. और नीचे आप लोगों को एक न्यू इंटरफेस खुलेगा आपके सब्जेक्ट का, ठीक है। आपके सब्जेक्ट का मतलब जितने भी सब्जेक्ट में आप किसी भी सब्जेक्ट की कॉपियाँ देखनी है, ठीक है, आप लोग जो भी चार सब्जेक्ट है, पाँच सब्जेक्ट, छः सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट आप लोग को यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो जिस भी सब्जेक्ट का कॉपियाँ देखनी है आपको सिंपली क्या करना है, इस पर टिक कर देना है, ठीक है। मान लीजिए इस पर देखना है, एम एम आई में देखना है तो इस पर इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग में देखना है तो इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे, दोनों पे देखना है तो दोनों पर क्लिक करेंगे। मतलब जित जितने कॉपियाँ देखना है उतने आप जिस भी सब्जेक्ट की कॉपियाँ देखना है उस पर आप लोग सिंपली क्या कर देना है, टिक कर देना है। जैसे आप लोग टिक करेंगे एक बार पेज रिफ्रेश होगा तो आप लोग चेक कर लीजिएगा कि वो टिक जो है गलत नहीं हो गया है, उसको एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सब कुछ करने के बाद आप लोग यहाँ पर सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे तो सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर देने के बाद आप लोग फिर से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अलर्ट का ऑप्शन आएगा और आपको बताएगा you have successful applied for answer book, ठीक है, इंस्पेक्शन, ठीक है। उसके बाद क्या दे रहा है, we will review, अभी देख लेता हूँ, we will review your question soon, ठीक है, रिक्वेस्ट सून। तो आप लोगों का जो भी है you have successfully applied for book, अपने मतलब अपनी कॉपियों का इंस्पेक्शन जांच करने के लिए आप लोगों का जो Registration है वो सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। तो सिंपली कुछ इस प्रकार के अलर्ट आएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए ओके का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली क्या कर देना है, इस ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो आप लोग जैसे ही ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ न्यू प्रकार का यहाँ पर लोगों प्रिंट जो है ठीक रिसिप्ट है जनरेट हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आप लोगों का एप्लीकेशन नंबर दिख जाएगा, यहाँ पर आप लोगों का फिर रोल नंबर दिखेगा, इनरोलमेंट नंबर दिखेगा, यहाँ पर ब्रांच नेम और ब्रांच कोड दिखेगा, यहाँ पर स्टूडेंट नेम, फादर्स नेम, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग डेट ऑफ बर्थ दिख जाएगा और यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूट यानी कॉलेज का नेम दिख जाएगा। और यहाँ पर नीचे आप लोग जितने सब्जेक्ट के कॉपियाँ देखना चाहते हैं, जितने चेक बॉक्स पर क्लिक किया यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे एक चेक बॉक्स पर मैं क्लिक किया हूँ तो एक चेक बॉक्स यहाँ पर शो हो चुका है, दो पर किए रहेंगे, तीन पर, तो यहाँ पर आप लोग ईजिली आप लोग को यहाँ पर दिखा देगा कितना आप लोग कॉपियाँ देखना चाहते हैं। और यहाँ पर आप लोग टाइम और डेट सब कुछ दिखा देगा, यहाँ पर टाइम और डेट दिखा देगा। तो यहाँ से क्या करना चाहते हैं आप लोग, प्रिंट करना चाहते हैं प्रिंट कर लीजिए, साठ स्क्रीन रख सकते हैं साठ स्क्रीन रख लीजिए, और नहीं तो आप लोग यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन है, सिंपली क्या कर देना आप लोगों को प्रिंट कर लेना है, ठीक है। तो फाइनली आप लोगों का जो Registration है वो सक्सेसफुल हो चुका है। कुछ लोगों का कमेंट, अभी कुछ लोग बोल रहे थे कि अभी देखिए जो यहाँ से प्रिंट नहीं हो रहा है तो रिसिप्ट को प्रिंट दोबारा कैसे करें, क्या इसे कट कर देंगे दोबारा प्रिंट नहीं होगा, तो ईजिली हो जाएगा। अभी मैं बता देता हूँ कहाँ से आप लोगों को फिर से प्रिंट करना है। और दूसरी बात यह है कि आप लोग कॉपियाँ कहाँ जनरेट होंगी, कहाँ से आप लोगों को देखना है। तो चलिए लास्ट स्टेप है वो भी बता देता हूँ। तो जैसे आप लोग Registration सक्सेसफुल हो जाएगा, सिंपली क्या कर देना है, आपको बैक आ जाना है फिर से B T U P official website पर।
तो Registration सक्सेसफुल होने के बाद आप लोग सिंपली क्या है इस पेज पे आ जाना। तो यहाँ से आप लोगों को पता चली गया है कि यहाँ से आप लोगों ने Registration कर दिया है। यदि आप लोगों ने जो भी अपना रिसिप्ट को डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, ठीक है, प्रिंट रिप्रिंट एप्लीकेशन का जो सक्सेसफुल हो वहाँ से डाउनलोड नहीं हो पाया है, तो साठ की स्क्रीन रख लीजिएगा वहाँ से भी, नहीं तो यहाँ से अपना डाउनलोड कर सकते हैं। फिर से यहाँ से इस पर क्लिक करके अपना enrolment number, date of birth fill करके अपना क्या कर सकते हैं, यहाँ से प्रिंट को डाउनलोड कर सकते हैं, रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और बात करें यहाँ पर Registration अभी चौदह अक्टूबर से यानी सोलह अक्टूबर से लेकर उन्नीस अक्टूबर के बीच आप लोग कॉपियाँ दिखाई जाएंगी। तो आप लोग कॉपियाँ कहाँ से देखना है, तो सिंपली आ जाना है यहीं आप लोग इसी भी पेज पर, और नीचे यहाँ पर click here to view answer book, तो यहाँ से आप लोग क्लिक करके अपना जो भी डिटेल मांगेगा, date of birth, enrolment number हो सकता है, मोबाइल नंबर, जो भी डिटेल मांगे, अभी तो ओपन नहीं हो रहा है, सोलह अक्टूबर से ओपन होगा। तो यहाँ से क्लिक करके आप लोग ईजिली अपना क्या कर सकते हैं, आंसर, ठीक, आंसर बुक आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को कोई डाउट नहीं रहेगा, पूरा स्टेप बाय स्टेप आराम से ईजिली तरीके से आप लोगों को Registration करने के लिए बता दिया हूँ। तो दो दिन बचा है, आज और कल बचा है, तो आप लोग जाए फटाफट Registration कर लीजिए। और एक बात और, आप लोग नोटिस में बताए थे कल पाँच शाम पाँच बजे तक ही रहेगा, तो उससे पहले आप लोग Registration कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।